हेलो फ्रेंड्स, Krishna classes में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे B.A फोर्थ सेमेस्टर की यूनिट फोर्थ पोइट्री, जिसमें है कबीरदास जी के दोहे हैं, उसकी पंक्तियाँ प्रेस्क्राइब्ड हैं हमारे सिलेबस में। तो छह पंक्तियाँ हैं, सिक्स वर्सेस हैं, जैसे वन टू एट ट्वेल्व तिरपन, एट ट्वेल्व फिफ्टी थ्री और सिक्सटी नाइन। तो देखो, इस वीडियो में हम Verses -12 को पढ़ेंगे, ठीक है। जो हमारा, अ, एडिशन है, पूरा कलेक्शन है, द समझा देते हैं किससे है ये, the English writing of Rabindranath Tagore, ठीक है। इसमें कबीरदास जी के दोहे हैं, ठीक है। तो इसकी दो वीडियो मैं आपको दे चुकी हूँ। तो ये Verses -12 है, इसको पढ़ेंगे, समझेंगे। ये जो दोहे हैं कहाँ से लिए गए हैं मैं आपको बता दूँ। ये आपने कबीरदास जी का बीजक काव्य संग्रह सुना होगा, बहुत फेमस है बीजक इनका, कबीरदास का। और कबीरदास जी बहुत फेमस कवि थे। तो, अ, साखी शब्द रवैनी जो उसमें है, तो साखी से ये पंक्तियाँ हैं। तो ये है देखो, Hamsa Kaho Puratan Bat, Hamsa Kaho Puratan Bat, ठीक है। तो हंसा मतलब हंस, और कहाँ, कहाँ से, पुरातन मीन्स प्राचीन, एंशिएंट, और बाट, बाट का मतलब एक तरह से रास्ता होता है, बाट निहारना बात। और यहाँ, यहाँ पर जो सेंस है वो एक कहानी से है, टेल से है, ठीक है। तो यहाँ इस पंक्ति में कबीरदास जी, संत कबीरदास आत्मा को हंस कहकर संबोधित करते हैं और पूछते हैं कि यह हंस कहाँ से आया है। मतलब जो हमारे अंदर आत्मा है, तो वो आत्मा, उस आत्मा को उन्होंने हंस कहा है। और ये हंस, ये आत्मा कहाँ से आई है और कहाँ जाएगी, ये इस, इस पंक्ति में उन्होंने बताया है। आत्मा कहाँ से आई है और आत्मा को कब आनंद प्राप्त होता है, कि जैसा कि हम जानते हैं कबीरदास जी बहुत आध्यात्मिक कवि थे और निर्गुण काव्यधारा के कवि थे और बहुत ही फेमस कवि थे, उनको मोक्ष प्राप्त हुआ था। देखो, तो Hamsa Kaho Puratan Bat, तो ये है पंक्ति। ये पंक्ति किस में है? हिंदी में। यहाँ पर तो हमारे पास इंग्लिश में हमें लिखी दिख रही है, ठीक है, लेकिन ये किस में है? हिंदी में। और इसको ट्रांसलेट किया है ये जयशंकर, ओ सॉरी, Rabindranath Tagore ने, ठीक है। तो पहले इसको समझ लेते हैं और इसका एक्सप्लेनेशन करेंगे इसी वीडियो में, ठीक है। तो टेल मी, सॉरी, टेल मी, मुझे बताओ, ओ स्वान, अरे हंस, योर एंशियंट टेल। अरे स्वान, स्वान का मतलब आत्मा, ठीक है, ये स्वान जो है आत्मा। टेल मी, मुझे बताओ, योर एंशियंट टेल, अपनी प्राचीन कहानी, अपनी पुरानी कहानी बताओ। फ्रॉम व्हाट लैंड, किस लैंड से, डू यू कम, तुम आए हो, आते हो, मतलब किस जगह से तुम आते हो। लैंड का मतलब स्थान, प्लेस से है, ठीक है। फ्रॉम मीन्स से, किस स्थान से तुम आते हो, ओ स्वान, अरे हंस। और to what shore will you fly, यहाँ कर लेते हैं थोड़ा सा फ्लाई, ये फ्लाई। अब फ्लाई यहाँ पर शब्द यूज क्यों किया है, देखो पहले इसका अर्थ समझ लेते हैं। What, टू व्हाट शोर, किस शोर से, किस शोर पर या किस किनारे पर या किस स्थान पर, विल यू फ्लाई, तुम उड़कर चले जाओगे, मतलब चले जाओगे। कहाँ से आते हो तुम और कहाँ चले जाते हो, कहाँ स-, तो ये फ्लाई शब्द क्यों यूज, यूज़ किया है, गो ना यूज़ करके, क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर उन्होंने सोल को श्वान माना है, ठीक है, आत्मा को हंस संबोधित किया है। तो where would you take your rest, कहाँ तुम आराम करते हो। और ओ श्वान, अरे हंस, and what do you seek, और तुम क्या ढूंढते हो। व्हाट मीन्स क्या, डू यू सीक, तुम ढूंढ रहे हो या ढूंढते हो। इवन दिस मॉर्निंग, इस सुबह भी, ओ श्वान, अरे हंस, अवेक, तुम जागे, अराइज, उठे, और फॉलो मी, और मेरे पीछे चल दिए, मतलब मेरा पीछा किया। अब भाई हम जागे हैं तो हमारे अंदर आत्मा है, आत्मा है तो हम जो करेंगे वही करेगा, करेगी आत्मा, ठीक है। तो इस सुबह भी तुम मॉर्निंग में जागे और तुमने क्या किया, मैं, मुझे फॉलो किया। There is a land where no doubts no sorrow have ruled, तुम उस लैंड से हो, उस स्थान से हो, वेयर जहाँ, ऐसे हटा लेते हैं, ठीक है। देयर इज ए लैंड, एक स्थान है, या तुम उस स्थान से हो, वेयर जहाँ, नो डाउट, जहाँ पर कोई संदेह नहीं है, शक नहीं है, जैसे एक दूसरे पर लोग शक करते हैं। नो सॉरो, ना वहाँ पर कोई कष्ट है, कोई दुख नहीं है, तुम वहाँ से हो। हैव रूल्ड, जहाँ पर कोई डाउट, कोई शक, ठीक है, नहीं है, वहाँ तुम रूल करते हो, वहाँ तुम रहते हो, वहाँ से आए हो। Where the terror of death is no more, वेयर मीन्स जहाँ, terror of death, terror means भय और डेथ मीन्स मृत्यु, जहाँ मृत्यु का कोई भय नहीं है, इज़ नो मोर और अधिक, ठीक है, नो मीन्स नहीं और मोर मीन्स अधिक, जहाँ मृत्यु का कोई और अधिक डर नहीं है, भय नहीं है, तुम वहाँ से आए हो और वहाँ आप रहते हो, ठीक है। And there is the buds of spring are a bloom and the fragrant scent he is borne on the wind. ठीक है, आगे देखेंगे, देखो, हम्म, where there the woods, woods means जंगल, ठीक है, ऑफ स्प्रिंग, स्प्रिंग सीजन में, आर ब्लू, ब्लू मीन्स खिलते हैं, जंगलों में जहाँ पर स्प्रिंग सीजन में फूल खिलते हैं, ठीक है, ब्लू मीन्स फूल खिलते हैं, स्प्रिंग मीन्स बसंत ऋतु, वुड्स मीन्स जंगल में, वहाँ तुम क्या करते हो, रहते हो या वहाँ से आए हो। एंड द फ्रेगनेंट सेंट, और जहाँ पर क्या होती है, फूलों की खुशबू बहती है। सेंट मीन्स खुशबू, फ्रेगनेंट का भी मतलब है वही खुशबू से ही है। फ्रेगनेंट क्या करती है, सेंट करती है, खुशबू छोड़ती है। जब फूल खिलेंगे वहाँ पर खुशबू, सुगंध या खुशबू, मतलब फ्रेगनेंट मीन्स सुगंध और सेंट मीन्स वही खुशबू, ठीक है। जहाँ पर क्या है, जंगल, स्प्रिंग सीजन में जंगलों में क्या है, फूल खिलते हैं, वहाँ पर खुशबू आती है, वहाँ से तुम आए हो। और he is born on the wind, और तुम क्या करते हो, ही इज बॉर्न, वह बॉर्न हुआ है ऑन द विंड, हवा के साथ, मतलब वो क्या करता है, हवा जिस तरह से उसकी खुशबू, फूलों की खुशबू जब हवा में तैरती है, उसी तरह से तुम भी उसी के साथ तैरते हो। There the bee of heart, bee means मधुमक्खी, ऑफ द हार्ट मीन्स हृदय की, is deeply immersed and desire no other joy, joy means आनंद। जब हृदय रूपी मक्खी, मधुमक्खी, बी मीन्स मधुमक्खी, हृदय की मधुमक्खी क्या करती है, डीपली मीन्स बहुत गहराई से, इमर्ज मीन्स डूब जाती है, खो जाती है, तो डिजायर उसकी नो अदर, तो उसकी कोई अन्य इच्छा नहीं रहती, और जॉय, और उसे आनंद आता है। कहने का तात्पर्य ये है, भावार्थ इसका ये है कि जिस तरह से मधुमक्खी जब अपने छत्ते में, उसमें शहद में पूरी तरह से लिप्त हो जाती है, तल्लीन हो जाती है, इमर्ज्ड हो जाती है, तो उसे कहीं अंत आनंद नहीं आता है और उसी में लगी रहती है, उसी में उसे आनंद आता है। उसी तरह से, उसी तरह से जिस तरह से आत्मा को जब परमात्मा का ज्ञान हो जाता है तो वो जन्म मरण के बंधन से छूट जाती है और वो परमात्मा में ही लीन हो जाती है। वहाँ उसे बहुत जॉय आता है, आनंद आता है। ठीक है, तो आत्मा तुम वही हंस हो, क्या हो तुम, क्या करती हो, हृदय रूपी मक्खी हो तुम, हृदय की, हृदय रूपी मक्खी हो, जिसे क्या हो जाता है, परमात्मा से प्रेम हो जाता है, तो उसी में वो इमर्ज्ड हो जाती है। ठीक है, इस तरह से इन पंक्तियों का अर्थ है। अब हम चलते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ठीक है, हम्म, देखो सबसे पहले हम इसका रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट देखेंगे। These lines have been taken from the verse number 12 composed by the great poet Saint Kabir. ठीक है, these lines have been taken, ये पंक्तियाँ ली गई हैं फ्रॉम इससे वर्स नंबर 12 से। ये पंक्ति, पंक्तियाँ कहाँ से ली गई हैं, वर्स नंबर 12 से ली गई हैं। Composed by great poet, composed means लिखी गई हैं, महान कवि संत कबीर के द्वारा इनको लिखा गया है। इन दिस वर्स, इस पंक्ति में द पोएट एड्रेसेस, कवि संबोधित करते हैं द ह्यूमन सोल, मानव आत्मा को, एंड टेल्स, और बताते हैं, व्हेन, जब द सोल रिकॉग्नाइज इटसेल्फ, जब आत्मा अपने आप को पहचान लेती है, तो इट अटेन्स प्लेजर, तो इसको आनंद प्राप्त हो जाता है। अटेन्स मीन्स प्राप्त होना और प्लेजर मीन्स आनंद, तो उसे आनंद प्राप्त हो जाता है। तो आगे चलेंगे, एक्सप्लेनेशन देखेंगे। The great poet Kabir Das addresses human soul. Great means महान, एड्रेसेस मीन्स संबोधित करते हैं, ह्यूमन सोल मीन्स मानव आत्मा को, एज मीन्स के रूप में, ए स्वान मीन्स हंस। ठीक है, महान कवि कबीर दास ह्यूमन आत्मा को, मानव की आत्मा को हंस के रूप में संबोधित करते हैं। ठीक है, एज स्वान, हंस के रूप में। Swan is the symbol of purity and divinity. Swan जो है, हंस जो है, सिंबल मीन्स प्रतीक है प्योरिटी का और डिवाइनिटी का, मतलब शुद्धता का और ईश्वरता का। ठीक है, ईश्वर का और शुद्धता का सिंबल माना गया है। ही आस्क्स, वह पूछता है, फ्रॉम मीन्स से where the soul has come, वह पूछता है कि आत्मा कहाँ से आई है। From where the soul has come आई है। वेयर इट विल गो, यह कहाँ जाएगी। And where it will take rest, और यह कहाँ आराम करेगी। ही हिमसेल्फ रिप्लाइज, वह स्वयं उसका उत्तर देते हैं और कहते हैं, the soul has come from the land आत्मा उस स्थान से आई है, कम मीन्स आई है, फ्रॉम द लैंड उस स्थान से आई है, वेयर जहाँ, देयर इज नो सॉरो जहाँ कोई कष्ट नहीं है, and there is no fear of death जहाँ कोई मृत्यु का भय नहीं है। मतलब आत्मा ना कभी मरती है ना कभी जन्म लेती है, तो जहाँ कभी मृत्यु का भय नहीं है। It lives in the wood, यह उस जंगल में रहती है, वेयर जहाँ, द स्प्रिंग नेवर डिपार्ट जहाँ पर बसंत कभी नहीं ख़त्म होता। डिपार्ट का मतलब नहीं जाता, विदा नहीं लेता, ठीक है। द फ्लावर्स सीजलेसली ब्लूम, फूल वहाँ पर बिना थके ब्लूम्स मीन्स खिलते हैं, खिलते रहते हैं। स्प्रीड्स फैलाते हैं देयर फ्रेगरेंस अपनी खुशबू को। इट मूव्स विद विंड, यह मूव्स मीन्स चलती है, विद विंड हवा के साथ। And bee continuously gets honey, और बी मीन्स मधुमक्खी, कंटिन्यूसली मीन्स लगातार, गेट्स मीन्स लेती है, हनी मीन्स अपना शहद। और वहाँ पर उन फूल जहाँ जहाँ पर जो फूल खिलते हैं और अपनी खुशबू छोड़ते हैं, तो वहीं पर उनके साथ ये चलती है और वहाँ पर क्या करती है, मधुमक्खी लगातार उन फूलों से क्या लेती है, शहद लेती है। इट फील्स ऐसा लगता है, इट फील्स सेटिस्फाइड, यह अपने आप को संतुष्ट फील करती है, अनुभव करती है, संतुष्ट हो जाती है। मतलब आत्मा जब तक संतुष्ट नहीं है तब तक हमें चैन नहीं है, और आत्मा संतुष्ट है तो व्यक्ति क्या है, उसकी आत्मा संतुष्ट है तब तब व्यक्ति को कहीं चैन आता है। आपने देखा होगा प्रेजेंट में व्यक्ति, हर व्यक्ति परेशान है। और क्यों परेशान है? क्योंकि वो अपनी आप को नहीं पहचान पाता, उसे पूर्ण ज्ञान नहीं है। और व्यक्ति जब अपनी आत्मा को पूरी तरह से पहचान लेता है तब उसे प्लेजर अटेन होता है, प्राप्त कर लेता है वो। तो वही संत कबीर कहते हैं। अब देखा है आपने आज के समय में किसी के पास साइकिल है तो मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल नहीं है तो फिर फोर व्हीलर चाहिए, फोर व्हीलर ट्रक चाहिए, फिर किसी को संतुष्टि नहीं है मतलब। तो और अगर आदमी ये जान ले कि आत्मा परमात्मा का ही रूप है, और न कोई कुछ लाया है न कोई कुछ ले जाएगा, बस कर्म ही सर्वोपरि है, तो व्यक्ति क्या हो जाता है, अपनी आत्मा को पहचान लेता है, तो हमेशा प्रसन्नचित्त रहता है, उसे आनंद की प्राप्ति रहती है। और जब व्यक्ति क्या रहता है, संतुष्ट ही नहीं, उसकी आत्मा संतुष्ट नहीं है, तो वो हमेशा कितना भी धन उसके पास क्यों न सही, फिर भी वो हमेशा क्या रहता है, परेशान रहता है, उसे सेटिस्फाइड नहीं होता है। तो इट फील्स सेटिस्फाइड, ये अपने आप में संतुष्ट फील करती है। जब मधुमक्खी को छत्ते में लीन हो जाती है, इमर्ज्ड हो जाती है, ऐसे ही हमारी आत्मा तो जैसे मधुमक्खी सब भूल जाती है, उसमें उसे परम आनंद की प्राप्ति होती है, उसी तरह से हमारी आत्मा को भी जब ज्ञान हो जाता है तब उसे परम आनंद की प्राप्ति होती है। ठीक है, तो आगे देखेंगे, its desire to get more honey, to finish forever, ठीक है। इट्स डिज़ायर, इसकी इच्छा होती है, टू गेट्स मोर मनी, प्राप्त अधिक मनी, सॉरी मनी क्यों, हनी, कुछ भी पढ़ देते हैं, ठीक है। Its desire to get more honey, इसकी इच्छा होती है मोर हनी को गेट करने की, प्राप्त करने की, इज फिनिश्ड, जो फिनिश्ड हो जाता है, फॉर एवर, हमेशा के लिए, ठीक है। अब इसका क्या करेंगे, क्रिटिकल नोट देखेंगे। क्रिटिकल नोट्स हैं इसके, देखो फर्स्ट है swan is used as a symbol for soul, ठीक है। स्वान इज यूज्ड, स्वान को प्रयोग किया गया है as a symbol for the soul, आत्मा के लिए एक सिंबल के रूप में प्रयोग किया गया है। Swan is a symbol of purity and divinity, swan क्या है, सिंबल है, प्रतीक है प्योरिटी का और डिवाइनिटी का। अगला सेकंड है there are three ways to attain God through knowledge. There are three ways, तीन तरीके हैं टू अटेन प्राप्त करने के, गॉड भगवान को, थ्रू नॉलेज, नॉलेज के द्वारा, लव के द्वारा और वर्शिप। तीन क्या है, तीन उन्होंने थॉट्स बताए हैं, तीन चीज़ें बताई हैं, तीन तरीके बताए हैं भगवान को प्राप्त करने के। कौन कौन से, नॉलेज ज्ञान होना चाहिए, प्यार होना चाहिए और वर्शिप पूजा होनी चाहिए, ठीक है। इन तीन के द्वारा व्यक्ति क्या कर सकता है, भगवान को प्राप्त कर सकता है, गॉड को। अकॉर्डिंग टू कबीरदास, कबीरदास जी के अनुसार ही कैन अटेन, वह अटेन कर सकता है, प्राप्त कर सकता है गॉड भगवान को थ्रू नॉलेज, नॉलेज के द्वारा। इट मीन्स, इसका मतलब है वी शुड अंडरस्टैंड, हमें समझना चाहिए दैट के नो नॉलेज इज आउटसाइड, कोई भी ज्ञान आउटसाइड नहीं है, परे नहीं है, हमसे परे नहीं है। It is inside in the human soul, सारा ज्ञान ह्यूमन सोल के अंदर है। It is inside, inside means अंदर, इन द ह्यूमन सोल आत्मा, मानव की आत्मा के अंदर ही नहीं है, हमसे बाहर आउटसाइड नहीं है ज्ञान कहीं, कहाँ है, inside the human soul, human soul के इनसाइड ही है, बशर्ते इंसान उसको समझ नहीं पाता, पढ़ नहीं पाता और मेन बात यह है कि उसका मूल्यांकन नहीं कर पाता। थर्ड है the verse has the shade of mysticism. Verse means पंक्ति, हैज मीन्स रखती है, शेड मीन्स एक छाया, प्रतिलिप छाया कहेंगे। मिस्टिसिज्म, मिस्टिसिज्म मीन्स अध्यात्मवाद या रहस्यवाद का, ठीक है। तो कबीरदास रॉट मिस्टिसिज्म क्या है, मिस्टिसिज्म क्यों बताई गई है इस पंक्ति को? क्योंकि भाई आत्मा परमात्मा ये चीज एक रहस्य है, एक अध्यात्मवाद है, समझ में आया? तो ये जो पंक्ति है क्या रखती है, शेड ऑफ मिस्टिसिज्म रखती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। कबीरदास रॉट दीज वर्स, कबीरदास जी ने लिखी थी दीज वर्स इन पंक्ति, इस पंक्ति को। देखो यहाँ वर्सेस होना चाहिए या तो यहाँ पर, यहाँ पर दिस होना चाहिए। यहाँ पर कबीरदास जी ने इन पंक्तियों को, अ, Kabirdas wrote these verses in Sadhukkadi language, Sadhukkadi, जो साधुक्कड़ी भाषा थी कबीरदास जी की जो भाषा थी वो साधुक्कड़ी भाषा थी, क्योंकि उन्हें संत कबीर कहा जाता था, संत, और संत की भाषा क्या होगी, साधु की भाषा, सधुक्कड़ी भाषा, ठीक है। तो संत कबीर ने इन पंक्तियों को सधुक्कड़ी भाषा में लिखा था, ठीक है। इस तरह से ही हमारी वर्स नंबर 12 कंप्लीट हो जाती है विद एग्जाम्पल, ठीक है। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट किसी भी वर्ष के साथ।